नमस्कार, स्वागत है आपका ABP Ganga में। मैं अवधेश, आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम विश्लेषण, जहां होता है हर खबर का सटीक विश्लेषण। और आज विश्लेषण में बात मुलायम के सम्मान पर छिड़ी उस जंग की जिस पर अब सिर्फ सपा मोर्चा खोले हुई थी, लेकिन अब भाजपा ने मोर्चा खोल दिया है और akhilesh yadav को प्रधानमंत्री वाला चैलेंज दे दिया है। वहीं बात करेंगे स्वामी के गुस्से की, जो कम होने का नाम नहीं ले रहा, क्योंकि स्वामी प्रसाद मौर्य ने अब एक ऐसा ट्वीट किया है जिससे सियासी भूचाल आ गया। बात करेंगे परिषद वाली जंग की, जिसकी पांच सीटों को लेकर सपा और भाजपा के बीच जंग छिड़ गई है। साथ ही बात करेंगे मंत्री पुत्र आशीष मिश्रा की रिहाई की, जो दो सौ अठहत्तर दिन के बाद जेल से बाहर आया है। और आखिर में बताएंगे ताजनगरी में ऑपरेशन यमराज के बारे में। तो कहीं मत जाइए, बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि अब होगा विश्लेषण। आज विश्लेषण में बात अखिलेश को भाजपा का प्रधानमंत्री चैलेंज, भारत रत्न पर केशव का बही खाता, क्योंकि केंद्र की मोदी सरकार ने mulayam singh yadav को मरणोपरांत पद्म विभूषण सम्मान देने का ऐलान किया, लेकिन सपा मुलायम के लिए भारत रत्न की मांग कर रही है। अब इसी पर पलटवार करते हुए डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य ने यूपीए के दस सालों की याद दिलाते हुए कहा कि सपा ने उनका समर्थन किया, लेकिन कभी मुलायम को कोई सम्मान नहीं दिया। वहीं मंत्री जयवीर सिंह ने सपा के सवाल पर अखिलेश को प्रधानमंत्री वाली चुनौती दे दी है।
जिंदा रहेंगे तेरे ख्यालात मुलायम।
को भाजपा का प्रधानमंत्री चैलेंज, भारत रत्न पर केशव का बही खाता।
इनके समर्थन से केंद्र में दस वर्ष सरकार चली, कोई सम्मान इन्होंने उनको दिलवाया है क्या? नहीं दिलवा सकते।
प्रधानमंत्री कभी बने, हमारी शुभकामनाएं, तब पिताजी को फिर सम्मान दोबारा दे दें।
मुलायम के सम्मान पर सियासी घमासान, चौबीस से पहले मिशन अस्सी का प्लान। केंद्र की सरकार ने जब से mulayam singh yadav को padma vibhushan सम्मान देने का ऐलान किया है, देश के सबसे बड़े सूबे में घमासान मच गया है, क्योंकि समाजवादी पार्टी जहां मुलायम के लिए भारत रत्न की डिमांड कर भाजपा को घेर रही, तो वहीं अब भाजपा ने पलटवार करते हुए बड़ी चाल चल दी, क्योंकि डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य ने जहां यूपीए वन और टू के कालखंड का जिक्र करते हुए यहां तक कह दिया कि सपा ने पूरे दस साल तक बाहर से समर्थन दिया, लेकिन बदले में मुलायम को कोई सम्मान नहीं मिला। वहीं मंत्री जयवीर सिंह ने akhilesh yadav को चुनौती देते हुए कहा कि जब अखिलेश पी एम बन जाएं तो मुलायम को भारत रत्न दे सकते हैं।
श्री mulayam singh yadav जी को padma vibhushan का सम्मान मिला, स्वागत करने की जगह जो बयानबाजी कर रहे हैं उनसे मैं पूछना चाहता हूं, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जी जैसे जिन्हें समाजवादी मानते हैं, ये इनके समर्थन से केंद्र में दस वर्ष सरकार चली, कोई सम्मान इन्होंने उनको दिलवाया है क्या? नहीं दिलवा सकते। जो अनर्गल बयानबाजी कर रहे हैं, भगवान उनको सद्बुद्धि दे।
जब भारत रत्न की बात कर रहे हैं तो अखिलेश जी बड़े नेता हैं, जाएं, प्रयास करें, केंद्र सरकार में पहुंचे और जब भारत सरकार में उनका अपना दर्ज हो मामला, प्रधानमंत्री कभी बने, हमारी शुभकामनाएं, तब पिताजी को फिर सम्मान दोबारा दे दें।
मतलब केशव प्रसाद मौर्य akhilesh yadav को बता रहे हैं कि जो सम्मान केंद्र की मोदी सरकार ने मुलायम को दिया वो तत्कालीन मनमोहन सिंह की सरकार ने नहीं दिया, जबकि मंत्री जयवीर सिंह प्रधानमंत्री के मोर्चे पर अखिलेश को सीधी चुनौती दे रहे हैं। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि अब अखिलेश क्या करेंगे, क्योंकि ये पूरी लड़ाई डिंपल यादव और शिवपाल यादव के उस बयान के बाद शुरू हुई जिसमें उन्होंने नेताजी को मिले पद्म विभूषण सम्मान को नाकाफी बताते हुए भारत रत्न की मांग की थी।
नेताजी को जो यह पद्म भूषण की उपाधि दी गई है, ये मैं समझती हूँ नेताजी को भारत रत्न मिलना चाहिए।
बिल्कुल पूरे देश की जनता की मांग है, किसानों की, नौजवानों की, जो उन्होंने जो जवानों के लिए भी काम किया है।
समाजवादी पार्टी के नेताओं का कहना है कि ये सम्मान देकर कहीं ना कहीं mulayam singh yadav का उपहास किया गया है, क्योंकि जिस तरह का योगदान, जिस तरह का व्यक्तित्व, कृतित्व mulayam singh yadav का रहा, उनको भारत रत्न दिया जाना चाहिए। वहीं इस पर पलटवार करते हुए डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि यूपीए की जो सरकार दस साल तक रही उसे समाजवादी पार्टी का भी समर्थन मिला हुआ था, लेकिन तब उन्होंने mulayam singh yadav को कोई भी सम्मान देने का काम क्यों नहीं किया।
दरअसल ये पूरी लड़ाई सम्मान से ज्यादा mulayam singh yadav की विरासत की है, जिसके जरिए भाजपा दो हज़ार चौबीस में अपने मिशन अस्सी को पूरा करना चाहती है और ये संदेश देना चाहती है कि मुलायम का जितना सम्मान उसने किया आज तक किसी ने नहीं किया। और समाजवादी पार्टी को पता है कि अगर भाजपा इसमें सफल हो गई तो उसका बड़ा नुकसान होगा, खासकर उस तबके में जिसे लगता है कि अखिलेश में मुलायम वाली बात नहीं, क्योंकि भाजपा लगातार यादवों के उस धड़े को टारगेट कर रही जो तय नहीं कर पा रहा कि मुलायम के बाद सपा के साथ रहा जाए या फिर किसी और पर भरोसा किया जाए। Bureau report, A B P Ganga.
अब बात स्वामी का गुस्सा है, जीभ काटने की बात आतंकवाद पर आई, क्योंकि जो एपिसोड स्वामी प्रसाद मौर्य के रामचरितमानस पर दिए बयान के साथ शुरू हुआ वो अब स्वामी के ट्वीट के बाद आतंकवाद, महाशैतान और जल्लाद जैसे शब्दों पर आ गया है। क्योंकि स्वामी ने जब बयान दिया था तब साधु संत और हिंदूवादी कई संगठनों ने इसका विरोध किया। किसी ने जीभ काटने की बात कही तो किसी ने मंदिर में एंट्री पर रोक लगाने की। अब स्वामी को खुद पर हुए हमले इतने चुभ गए हैं कि स्वामी प्रसाद मौर्य ने ट्वीट करते हुए मोर्चा खोल दिया है।
स्वामी का गुस्सा हाई, जीभ काटने की बात आतंकवाद पर आई। आतंकवादी, महाशैतान या जल्लाद, कब खत्म होगा चौपाई वाला विवाद? अखिलेश की चुप्पी पर भगवा ब्रिगेड का तंज, कौन जीतेगा चौबीस की जंग? रामचरितमानस पर छिड़ी जंग खत्म होने का नाम नहीं ले रही, क्योंकि जब से स्वामी प्रसाद मौर्य ने रामचरितमानस पर बयान दिया है, उत्तर प्रदेश की सियासत में भूचाल आ गया है। न भाजपा इसे खत्म होने दे रही और न स्वामी प्रसाद मौर्य इसे खत्म होने देना चाहते हैं, क्योंकि अब तक स्वामी प्रसाद मौर्य पर जो हमले हुए उसके जवाब में स्वामी प्रसाद मौर्य का एक नया ट्वीट आया, जिसमें स्वामी प्रसाद मौर्य ने लिखा कि मेरे दिए बयान पर कुछ धर्म के ठेकेदारों ने मेरी जीभ काटने और सिर काटने पर इनाम घोषित किया। अगर यही बात कोई और कहता तो यही ठेकेदार उसे आतंकवादी कहते, लेकिन इन संतों, महंतों, धर्माचार्यों और जाति विशेष लोगों को क्या कहा जाए, आतंकवादी, महाशैतान या जल्लाद। अपने इस ट्वीट के जरिए स्वामी प्रसाद मौर्य ने उन तमाम हमला साधने वालों पर निशाना साधा, क्योंकि जब से स्वामी प्रसाद मौर्य ने रामचरितमानस पर बयान दिया, कई साधु संत स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ मोर्चा खोलकर खड़े हो गए, क्योंकि रायबरेली में स्वामी प्रसाद मौर्य की जीप काटने पर पांच लाख तो आगरा में इक्यावन हजार का इनाम घोषित किया गया था। लखनऊ के लेटे हुए हनुमान जी मंदिर में स्वामी की नो एंट्री तक के पोस्टर लगा दिए गए थे।
कोई भी साहसी व्यक्ति है, जिस तरीके से हमारे रामचरितमानस पे, पवित्र ग्रंथ पे उसने अवैध अभद्र टिप्पणी की है, जो उसकी जीभ को काटेगा और उसमें जूते लगाने का काम करेगा, उसको ये नगद इक्यावन हजार रुपए का इनाम गौरव शर्मा देगा।
अब इन तमाम हमलों और विरोध पर स्वामी का गुस्सा इस कदर भड़का कि स्वामी प्रसाद मौर्य ने अपने इस ट्वीट से लड़ाई को नया रंग दे दिया कि अगर ये चेतावनी किसी और धर्म या समाज के व्यक्ति ने दी होती तो क्या होता।
स्वामी प्रसाद मौर्य ने अपने ट्वीट में साफ तौर पर लिखा है कि कुछ दिन पहले उनके बयान पर जिस तरीके से कुछ धर्म के ठेकेदारों ने उनकी जीभ काटने, गर्दन काटने जैसी बात कही है, अगर ऐसा कोई और कहता तो उसे अब तक आतंकवादी घोषित कर दिया जाता। लेकिन जो संत, महात्मा, धर्माचार्य इस तरह की बात कह रहे हैं, अब उन्हें क्या कहा जाए, महाशैतान, जल्लाद या आतंकवादी। और उनके इस ट्वीट के बाद एक बार फिर से यूपी में सियासत गर्मा गई है।
लेकिन बड़ा सवाल यह है कि अब तक akhilesh yadav स्वामी के एपिसोड पर चुप्पी साधे हुए हैं। वो न खुलकर स्वामी का समर्थन कर रहे हैं और न ही विरोध। अब अखिलेश की यही चुप्पी भाजपा को बुरी तरह चुभ रही, क्योंकि भाजपा लगातार अखिलेश पर दबाव बना रही कि वो स्वामी के बयान पर अपना स्टैंड क्लियर करें।
रामायण, भगवान श्री राम करोड़ों देशवासियों की आस्था से जुड़ा विषय, उन्हें इस तरह के बयान नहीं देने चाहिए। और मेरा प्रश्न समाजवादी पार्टी समाजवादी पार्टी के नेता akhilesh yadav जी से है कि वो उनकी पार्टी का ये अधिकृत विचार है या स्वामी जी का निजी विचार है, ये जरूर उन्हें स्पष्ट करना चाहिए।
वो स्वामी प्रसाद मौर्य जब तक भारतीय जनता पार्टी में रहे तब तक तो रोज रोज रामचरितमानस का पाठ पढ़ते थे, जय श्री राम जय श्री राम का जाप करते थे। तो आज अचानक समाजवादी पार्टी में पहुंचते ही इनको ये बुराई क्यों दिख रही है? मेरा तो स्पष्ट मानना है कि तो akhilesh yadav के कहने पर अब चूंकि akhilesh yadav ने मंदिरों में जाना शुरू कर दिया है, तो मंदिरों में जाएंगे तो उनका विशेष वोट प्रभावित होगा, तो अपने विशेष वोट प्रभावित ना हो इसको नाते जानबूझकर स्वामी प्रसाद मौर्य से और इस प्रकार की टिप्पणी कराई है ताकि उनका वोट सदा रहे।
लेकिन अखिलेश है कि एक शब्द कहने के लिए तैयार नहीं। अब सवाल इस बात का है कि आखिर अखिलेश कब तक मौन रहेंगे, क्योंकि स्वामी जितना बोलेंगे भाजपा अखिलेश को उतना ही घेरेगी। क्योंकि सवाल सिर्फ भाजपा का नहीं, समाजवादी पार्टी के उस धड़े का भी है जो स्वामी के खिलाफ खड़ा है और चाहता है कि अखिलेश स्वामी पर एक्शन लें। Bureau report, A B P Ganga.
अब बात परिषद में पराक्रम वाली जंग, भगवा या लाल रंग, क्योंकि तीस जनवरी को शिक्षक स्नातक कोटे की पांच एम एल सी सीटों पर चुनाव होना है, जिसके लिए सपा और भाजपा दोनों ने पूरी ताकत लगा दी है। भाजपा की कोशिश इन पांच सीट पर जीत का कमल खिलाकर चौबीस से पहले बड़ा संदेश देने की है, तो सपा की नजर विधान परिषद में विपक्ष की कुर्सी पर है। अब सबकी निगाहें तीस जनवरी को होने वाली इस चुनावी जंग पर टिकी हैं, क्योंकि परिषद में भाजपा का ग्राफ बढ़ेगा या सपा को विपक्ष की कुर्सी मिलेगी, इसका बहुत कुछ इस चुनाव पर टिका है।
परिषद में पराक्रम वाली जंग, भगवा या लाल रंग, चौबीस से पहले की तैयारी, कौन पड़ेगा किस पर भारी। उत्तर प्रदेश का सियासी पारा इन दिनों शिक्षक स्नातक कोटे की पांच एम एल सी सीटों पर चढ़ा हुआ है। इन पांचों सीटों को जीतने के लिए सपा और भाजपा के बीच जंग छिड़ गई है, क्योंकि सपा की नजरें जहां विधान परिषद में विपक्ष की कुर्सी पर है, तो वहीं भाजपा की कोशिश चौबीस की लड़ाई से पहले इन पांच सीटों पर कमल खिलाकर विपक्ष पर दबाव बनाने की। यही वजह है कि भाजपा ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। पार्टी के बड़े पदाधिकारी, सांसद, विधायक तो लगातार इन पांच सीटों पर डटे ही हैं, वहीं सरकार के मंत्री भी ताबड़तोड़ दौरे और बैठक कर रहे। शनिवार को प्रचार खत्म होने वाला है, लेकिन उससे पहले यूपी के दोनों डिप्टी सी एम ने मोर्चा संभाल लिया है। केशव प्रसाद मौर्य और ब्रजेश पाठक जहां जालौन, झांसी और कानपुर, उन्नाव का दौरा कर रहे, तो कैबिनेट मंत्री स्वतंत्र देव सिंह फतेहपुर में इस चुनाव को लेकर बैठक कर रहे। दरअसल भाजपा की कोशिश है कि दो हज़ार चौबीस से पहले वोटरों को यह संदेश दिया जाए कि भाजपा आज भी लोगों की पहली पसंद है।
समाजवादी पार्टी तो चार सौ सीटें विधानसभा में जीत रही थी, उनके कहने में और उनके परिणाम में अंतर होता है। समाजवादी पार्टी की गुंडई, समाजवादी पार्टी की अराजकता, समाजवादी पार्टी का दंगा, समाजवादी पार्टी के जमीनों पर कब्जा, ये कोई बर्दाश्त नहीं करता, कोई पसंद नहीं करता। इसलिए समाजवादी पार्टी का मान लीजिए कि वो डूबता हुआ जहाज है, या तो वो अपना चरित्र और चोला बदल करके दो हज़ार चौबीस के बाद कुछ दिखाई देंगे तो शायद सदन में रहेंगे नहीं, कांग्रेस की तरह वह भी विलुप्त हो जाएंगे।
गौरतलब है कि हाल ही में भाजपा की जब प्रदेश कार्य समिति की बैठक हुई तो उसमें एम एल सी की ये पांच सीटें मुख्य एजेंडे में रखी गई। दरअसल इन पांच सीटों में प्रदेश के कुल उनतालीस जिले आते हैं और जब मुख्यमंत्री योगी ने अठारह मंडलों की समीक्षा बैठक की थी तो साफ तौर पर सभी जनप्रतिनिधियों को इन पांच सीटों पर जीत का संदेश दिया था।
बीजेपी की कोशिश ये है कि दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव से पहले इन पांचों सीटों को जीता जाए। जब प्रदेश कार्य समिति की बैठक हुई तो उसमें भी ये पांच सीटें बीजेपी के एजेंडे में सबसे ऊपर थीं। क्यों? क्योंकि दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव से पहले इन पांचों सीटों को जीतकर बीजेपी एक तो विपक्षियों पर दबाव बनाना चाहती है और साथ ही साथ ये मैसेज देना चाहती है कि प्रबुद्ध वर्ग में आज भी बीजेपी जो है वो सबसे पहली पसंद बनी हुई है।
गौरतलब है कि इन पांच में से तीन सीटों पर भाजपा का ही कब्जा है, जबकि दो शिक्षक खंड की सीटों पर भाजपा ने पहली बार प्रत्याशी उतारे हैं, जहां लंबे समय से शिक्षक गुटों का कब्जा रहा है। अब भाजपा शिक्षक गुट के तिलिस्म को तोड़ना चाहती है, लेकिन भाजपा को समाजवादी पार्टी से बड़ी चुनौती मिल रही, जो मैनपुरी की जीत के बाद से बड़े जोश में है। खुद सपा के प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल बीते पांच दिनों से अलग अलग जिलों का दौरा कर चुके हैं।
शिक्षकों की समस्याएं लगातार बढ़ती जा रही हैं। वित्तविहीन शिक्षकों को मानदेय देने का वादा किया था भारतीय जनता पार्टी सरकार ने, लेकिन छह वर्ष बीत जाने के बाद भारतीय जनता पार्टी सरकार ने अभी तक वित्तविहीन शिक्षकों को एक पैसा भी मानदेय देना शुरू नहीं किया है, जिससे शिक्षकों में बेहद निराशा और आक्रोश है। इसकी वजह से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार की जीत सुनिश्चित है।
अब सबकी निगाहें तीस जनवरी को होने वाली इस चुनावी जंग पर टिकी हैं, क्योंकि परिषद में भाजपा का ग्राफ बढ़ेगा या सपा को विपक्ष की कुर्सी मिलेगी, इसका बहुत कुछ इस चुनाव पर टिका है। Bureau report, A B P Ganga.
और अब बात ताजनगरी में ए डी ए का गोरख धंधा, आगरा में ऑपरेशन यमराज, क्योंकि अभी आगरा में एक दिन पहले छह मकान और एक मंदिर जमींदोज हो गए थे, जिसमें एक लड़की की मौत भी हुई थी। इस हादसे के बाद आगरा विकास प्राधिकरण अपनी नाकामी को छिपाने में जुट गया। उसने पहले बैकडेट में गलत आदमी को नोटिस थमाया, फिर अपनी गलती पर पर्दा डालने में लग गया। लेकिन इतना सब होने के बाद भी आगरा विकास प्राधिकरण सुधरने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि अब आगरा के छपी टोला में एक मंदिर के जीर्णोद्धार के नाम पर पैंतीस फीट का गड्ढा खोदने की बात सामने आई, जिसने ए डी ए में हड़कंप मचा दिया, क्योंकि इतना बड़ा गड्ढा हो गया लेकिन आगरा विकास प्राधिकरण सोता रह गया।
ताज नगरी में एडीए का गोरख धंधा, आगरा में ऑपरेशन यमराज। आगरा विकास प्राधिकरण सो रहा है, शहर शहर गड्ढा हो रहा है। लखनऊ विकास प्राधिकरण और आगरा विकास प्राधिकरण के बीच मानो होड़ मच गई है कि कौन ज्यादा बेशर्म है, क्योंकि लखनऊ के हसन रोड पर जब बिल्डिंग हादसा हुआ था तो एलडीए शर्म से पानी पानी हो गया था, लेकिन आगरा विकास प्राधिकरण को तो शर्म भी नहीं आती, क्योंकि एक दिन पहले आगरा के सिटी स्टेशन रोड पर छह मकान एक मंदिर धरती में समा गए थे। लेकिन बात यहीं खत्म नहीं हुई। आगरा के छिपी टोला में एक मंदिर के जीर्णोद्धार के नाम पर शहर के बीचों बीच पैंतीस फीट का गड्ढा खोद दिया और आगरा विकास प्राधिकरण को पता भी नहीं चला। लेकिन जब यह खबर एबीपी गंगा ने दिखाई तो सोया हुआ आगरा विकास प्राधिकरण एक्शन में आया और आनन फानन एडीए के एई और जेई छिपी टोला जैन मंदिर पहुंच गए और चल रहे काम को तुरंत रुकवा दिया।
आगरा में मकान हुए थे जमींदोज, लेकिन भ्रष्ट तंत्र को कब मिलेगी डोज? जी हां, चौबीस घंटे से ज्यादा वक्त गुजर चुका है आगरा में हुए हादसे के बाद, लेकिन अब आप देख सकते हैं कि स्थिति कितनी ज़्यादा ख़राब है कि जो मकान इस हादसे की जद में आए हैं उस, उस उन घरों में रहने वाले लोग किस तरह से पलायन को मजबूर हैं, क्योंकि क्योंकि खतरा कई गुना ज़्यादा बढ़ चुका है। आप देख सकते हैं कि सिलेंडर लेकर तमाम लोग अपने घर से निकल रहे हैं। उसके पीछे की वजह है क्योंकि एक ऐसे सुरक्षित ठिकाने की तलाश में ये लोग निकल रहे हैं जहां जाकर वो पनाह पा सकें।
लेकिन बड़ा सवाल यह है कि शहर के इतने व्यस्ततम इलाके में इतना बड़ा गड्ढा आखिर हो कैसे गया, और उससे भी बड़ा सवाल ये कि अपनी इस विफलता को आगरा विकास प्राधिकरण कैसे छुपाएगा, क्योंकि एक दिन पहले जब आगरा सिटी स्टेशन रोड पर आधा दर्जन मकान भरभरा कर ढह गए थे तो एडीए का बड़ा फर्जीवाड़ा सामने आया था। एडीए अपनी बेशर्मी पर पर्दा डालने के लिए बैकडेट में गलत राजू मेहरा को नोटिस थमाया था। हालांकि आगरा हादसे में धर्मशाला ट्रस्टी राजू मेहरा, बिल्डर हरीश कुमार और ठेकेदार राघवेंद्र उपाध्याय को गिरफ्तार कर लिया गया है, लेकिन एडीए की लापरवाही ने छह परिवारों को बेघर कर दिया, क्योंकि अब बिखरा हुआ मलबा, बर्बाद हुए घरों की वीरानी के सिवाय कुछ नहीं बचा।
नहीं सो पाए साहब, ना खाने को है ना कुछ है, सारी कहानी खराब है। और जो राय बहादुर धर्मशाला वाले हैं, इनके राजीव मेहरा जी हैं, एक अजय अवागढ़ वाले हैं, तो उन्होंने से बहुत कहा लेकिन उन्होंने माना नहीं है। हम सबकी कब्रें खो दी है इसमें।
कोई व्यवस्था नहीं करी है, कोई व्यवस्था नहीं हो रही है। हम बार बार जाते हैं, कर रहे हैं कर रहे हैं, आज तक कुछ नहीं हो पाया। आते हैं, आपको दिखाते हैं, बोलने से कुछ नहीं होता, आपको दिखाते हैं, आपको लेके दिखाते हैं क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा, कुछ भी नहीं यहाँ पर।
भैया पच्चीस घंटे हो गए लेकिन अभी तक कोई सुनवाई नहीं है। वो ये सोच रहे हैं ये दूसरा भी हादसा और बड़ा हादसा हो जाए, अभी तक कोई भी सुनवाई।
अभी इसके बाद ये भी मकान जाएंगे ये।
आपने खुद इंतजाम किया हुआ है।
रात को सर हम बाहर सोए हैं रोड पे, सब बच्चों को लेके अपनों को।
अब सवाल इस बात का है कि ताजनगरी में ए डी ए का ऑपरेशन यमराज आखिर कब रुकेगा, क्योंकि बात सिर्फ मकान दो मकान के गिरने भर की नहीं, शहर में कई जगह ऐसे मकान हैं जिन पर ए डी ए अभी भी धृतराष्ट्र बना हुआ है। आगरा से नितिन उपाध्याय, एबीपी गंगा।
और अब बात लखीमपुर हिंसा के उस कांड की जिसने उत्तर प्रदेश की सियासत में भूचाल ला दिया था। अब उसी केस से जुड़ा आरोपी आशीष मिश्रा दो सौ अठहत्तर दिन के बाद जेल से रिहा हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने आशीष मिश्रा को आठ हफ्ते की अंतरिम जमानत दी, लेकिन साथ ही शर्त भी लगाई कि रिहाई के हफ्ते के बाद उसे यूपी और दिल्ली छोड़ना होगा। मतलब आशीष रिहा हो गया, लेकिन वो यूपी और दिल्ली में नहीं रह पाएगा।
लखीमपुर की जिस हिंसा ने उत्तर प्रदेश की सियासत में तूफान ला दिया था, उस लखीमपुर हिंसा का सबसे मुख्य आरोपी आशीष मिश्रा जेल से रिहा हो गया है। लेकिन जब आशीष मिश्रा जेल से बाहर आया तो सफेद तौलिए से अपना मुंह छिपाता नजर आया।
पिछले गेट से निकल चुके हैं आशीष मिश्रा। तिकुनिया हिंसा मामले के मुख्य आरोपी आशीष मिश्रा हैं, जो आज सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को कहा था, जमानत दिया था और आज जो है सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पालन करते हुए जिला जेल से आज आशीष मिश्रा की जमानत के बाद आज रिहाई हो गई है।
आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने पच्चीस जनवरी को आशीष मिश्रा को अंतरिम जमानत दी थी। हालांकि जमानत देते वक्त कोर्ट ने शर्त भी लगाई थी, जिसके मुताबिक जमानत के एक हफ्ते के भीतर ही आशीष को यूपी और दिल्ली छोड़ना होगा, यानी वो दिल्ली और यूपी में नहीं रह सकेगा। इतना ही नहीं, आशीष को अपनी लोकेशन के बारे में कोर्ट को बताना होगा। साथ ही आशीष को अपना पासपोर्ट भी सरेंडर करना होगा, क्योंकि यह अंतरिम जमानत है। इस मामले में अगली सुनवाई अब चौदह मार्च को होगी। गौरतलब है कि लखीमपुर जिले के तिकुनिया थाना क्षेत्र में तीन अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को हिंसा हुई थी। आरोप है कि केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी के बेटे आशीष मिश्र उर्फ मोनू के इशारे पर थार जीप से प्रदर्शन कर रहे किसानों को कुचल दिया गया था। इस हिंसा में आठ लोगों की जान गई थी। इस मामले पर राजनीति इस कदर गर्म हुई थी कि खुद सुप्रीम कोर्ट को इसका संज्ञान लेना पड़ा था। लेकिन जिस तरह से आशीष जेल से रिहा हुआ, उससे एक बार फिर लखीमपुर कांड की यादें ताजा हो गई हैं। लखीमपुर से नवीन अवस्थी, एबीपी गंगा।
Abp ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।